नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल music and health में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं रणवीर शास्त्री आपके साथ और आज आपके लिए लेकर के आया हूं किसी भी प्रकार की खाज, खुजली, दाद, छाजन, जिन्हें गांव में निनाई बोला करते हैं और उसके लिए लोग भिन्न भिन्न प्रकार के टोटके टमने भी किया करते हैं और उसके लिए चिट्ठी पढ़वा के लाते हैं। दवाइयाँ काम करना बंद कर देती हैं, फिर लोग इस तरह की उस तरह की चीज़ों का सहारा लेते हैं। दोस्तों, उसके लिए यह ऑयल एक ऐसा अमृत का काम करता है, एक इस तरह की दवाई का काम करता है कि सारी दवाइयाँ फेल हो जाएं, लेकिन ये फेल नहीं हो सकता है। चलिए आज हम आपको बताते हैं दाद, खाज, खुजली, छाजन इत्यादि चर्म रोगों को जड़ से ख़त्म करने के लिए जो तेल बनाया जाता है, उस तेल को बनाने का तरीका आज हम आपको बताते हैं। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, आइए देखते हैं कि हम इस ऑयल को किस तरह से बना करके एक बहुत ही लाभदायक मेडिसिन का रूप दे रहे हैं इस तेल को। तो देखिए, सबसे पहले हमें गैस चलानी है और इसके बाद इस पर रखना है हमें एक बर्तन, और इस बर्तन पे रखने के बाद में हमें इसमें डालना है सरसों का तेल। ये हमने सरसों का तेल डाल दिया है और इसको अब हमें धीमे धीमे गर्म होने देना है। देखिए ये गर्म हो रहा है और ये धीमे धीमे धुआं देने लगेगा और धुआं देने के बाद में फिर इसका कलर जो पीला है, पीले कलर की जगह पर इसका कलर कुछ वाइट सा हो जाएगा। देखिए ये गर्म हो रहा है। जब ये गर्म हो जाए, एक प्रकार की खौलने जैसी स्थिति हो जाए, तो उसके बाद इसमें हमें डालना है नीम के पत्ते। और इन्हीं नीम के पत्तों के साथ में डालने देने हमको बेल के पत्ते। बेल वही होता है जिसको कहीं पर हमारे देहात में हरिया बेल भी बोलते हैं। या वह बेल है जिसका शंकर जी पर पत्ता चढ़ाया जाता है, जिससे शंकर जी प्रसन्न होते हैं। देखिए, आज अगर आप अपनी खाज खुजली एक्जिमा छाजन में लगाएंगे तो आप भी प्रसन्न हो जाएंगे।
हल्की कैसे हो जाएगी?
दोस्तों, इस तरह से इसको हमें उतनी देर तक इन पत्तों को इसमें जलाना है कि ये पत्ते जल कर के या तो हल्के लाल से या फिर काले से पड़ जाएंगे। उसके बाद में इन पत्तों को हमें निकाल करके अलग कर देना है तथा इसको हमें अपनी गैस को नीचे से बंद कर देना है और गैस को बंद करने के बाद में फिर इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इसमें से पत्ते हमने निकाल लिए हैं और पत्ते निकालने के बाद में जो भी पत्ते रह गए हैं उनको भी निकाल लेना है। और जो आपका ऑयल रह गया है, मैं समझता हूँ कि इसमें 50 ग्राम तेल डाला था सरसों का, तो उसकी जगह पर ये 25 ग्राम रह गया है। तो अब इसको अब हमें किसी कपड़े में छान लेना है। दोस्तों, इस कपड़े से छानना है, इसको छलनी से भी छान सकते हैं। तो देखिए, हम छलनी में छान रहे हैं, लेकिन हाँ, एक बात का ध्यान रखें, जब आप इसको छलनी में छानें तो या तो वह ऑयल बहुत ठंडा हो जाना चाहिए, और अगर थोड़ा हीट भी है तो ये छलनी प्लास्टिक की नहीं हो, वरना तो आपकी प्लास्टिक की छलनी पिघल जाएगी। इसलिए स्टील की छलनी में से हम छान लेते हैं और छानने के बाद में देखते हैं हम कि यह ऑयल आपकी कटोरी में तैयार रखा हुआ है। उठा करके दिखाइए ज़रा। अब यह आपकी मेडिसिन पूरी तौर से तैयार हो गई है। अब इस तैयार ऑयल को आप किसी भी स्थान पर जहाँ पर खाज है, खुजली है, छाजन है, सिर में छोटी-छोटी फुंसियाँ हो जाती हैं, विशेषकर यह बच्चों की होती हैं, और ऐसी स्थिति में उनको इलाज के बाद भी लाभ नहीं मिलता है। दोस्तों, इसको लगाने के बाद मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूँ, और विश्वास नहीं, यह प्रैक्टिकल किया हुआ है, अगर आप इसको लगाएंगे तो इस ऑयल से, इस तेल से आपका वह खाज, खुजली, छाजन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। हाँ तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें, और यह लाभ अन्य लोगों तक भी पहुंचाने के लिए हमारे इस वीडियो को आप सब्सक्राइब करने के साथ साथ शेयर भी करते चलें। दोस्तों, आगे किसी अगले वीडियो में पुनः मुलाकात होगी, और तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।